आयकर कर्मशारी महासंग ने इस्थाना अंत्रन तैनाती आदेश वारांसी से ना होकर लखनों से किये जाने, समय से बजट ना देने उत्पर्न आर्थिक संकट सहित कई मांगों को लेकर आयकर भौन में धर्ना प्रदर्शन किया। इस जगर प्रदर्शन के अध्यक्षता आयकर कर्मशारी महासंग के स्थानिय शाखा के अध्यक्ष विना शर्मा ने किया। संकट उत्पन हो गया है। सभा में वक्ताओं ने यह भी कहा कि इस्थानांतर तैनाती आदेश वारांसी से ना होकर अब लखनों से किया जा रहा है। इसके मिरोध में भी हमारा धर्ना प्रदर्शन है, उनका कहना था यदि प्रिशासन इस बात को नहीं मानता है तो सारे कर्मशारी लखनों जाकर प्रधान मुख्य आयकर आयुक्ष के सामने भूख हर्ताल करेंगे। पहले हम लोग के जो अस्थानांतर तैनाती थी, वो आयकर आयुक्त महोदे बनारस कर देते थे, मुख्य आयकर आयुक्त महोदे इलहाबाद कर देते थे, चूंकि ये लोग करमचारियों की स्थिती परिस्थिती को समस्थे थे, कि कितनी आवशक्ता है कहा कि इसको परिवार के साथ जो है थंडी जगहों पे जाकर आनंद ले रहे हैं उनको हमारे इस भावना से कोई मतलम नहीं है कि हम लोग कितने प्लीडित हैं इसलिए हम लोग आंदोलन का रुप किये हुए हैं ये आंदोलन बकायते 6 तारिक से शुरू है जिसमें हम लोग डेमेस्टेशन से शुरू किये हैं दस तारिक से हमारा जो है अंदोलन जो है धरना प्रदर्शन का दस बज़े से लेके छे बज़े तक जारी हैं, पूरे लखनव प्रभार में आयकर कर्मी धरना पे बैठे हुए हैं, और दस से बारा तक हम लोग बनारस पे बैठेंगे, फिर अठारा तारिक कारे का पूरा का हमारे साथी वहिसकार करेंगे, उसके पश्चात अगर वो हमारी मांगों को नहीं मानते हमसे वारता नहीं करते, तो लखनव जाके पूरे गोरकपूर, वाराणसी, इलहाबाद, कितने भी यहां मंडल और क्याकेते मुफसिस हैं, जिले हैं, सबके बनारस, इस सारे लोग ज के सामने हम लोग भूखर ताल करेंगे, जब तक कि हमारी बातों को नहीं सुन लेते हैं,